Hello guys, once again welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आज इस video में मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ जो आपको आपकी वेबसाइट के ट्रैफिक को ग्रो कराने में हेल्प करेगा। अगर आप इस चीज़ को अपनी साइट पे इम्प्लीमेंट कर लेते हैं तो आपके ट्रैफिक बूस्ट होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और आगे इस video में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि ये कैसे हो सकता है। मान लीजिए कि आपकी कोई वेबसाइट या ब्लॉग है एंड आप उस पर रेगुलर पोस्ट अपडेट करते रहते हैं, तो ये चीज़ आपको ज़रूर से ज़रूर अपनी साइट पर इम्प्लीमेंट करना चाहिए, अपने ब्लॉग पर इम्प्लीमेंट करना चाहिए। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ कि अपने पोस्ट में Last Updated Date कैसे शो कर सकते हैं। चलिए मैं आपको ये बता देता हूँ कि आपको ये क्यों करना चाहिए। लेट सपोज कि आप किसी कीवर्ड पर थर्ड या फोर्थ नंबर पर रैंक कर रहे हैं एंड जो आपका कंपटीटर है वो आपके नीचे या फिर मान लीजिए आपके ऊपर भी रैंक कर रहा है। तो अगर कोई यूज़र आपके साइट के नीचे यहाँ पर रिच स्निपेट में देखता है कि आपकी जो, अ, आपका जो कंटेंट है वो अपडेटेड है, तो वो यूज़र ऊपर की साइट पर क्लिक करने के बजाय आपकी साइट पर क्लिक करना ज़्यादा पसंद करेगा, क्योंकि आपका जो कंटेंट है वो अपडेटेड कंटेंट है। तो इससे आपकी साइट का जो सीटीआर है, आपके ब्लॉग का जो सीटीआर है वो बढ़ता है एंड आपका जो ट्रैफिक है वो भी बूस्ट होने लगता है। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूँ। एंड दोस्तों अगर आपको लगता है कि मैं, अ, अच्छा कर रहा हूँ तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए अब हम आपको एक एग्जांपल और दे देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है हमारी साइट, अ, ये है हमारा एक ब्लॉग। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी पोस्ट हमारी है सब पे डेट शो हो रही है। यहाँ पर आप, अ, जो पहली पोस्ट है ये भी देख सकते हैं एंड नीचे हमारी जो भी पोस्ट है ऊपर से नीचे तक जो भी पोस्ट है उन सब में डेट शो हो रही है। एंड यहाँ पर जो मैं करने जा रहा हूँ वो करने के बाद यहाँ पर जो, जो भी आपकी अपडेटेड डेट होगी वो यहाँ पर शो होगी, ना कि आपकी पब्लिश डेट। एंड इससे गूगल पे बहुत ही ज़्यादा फर्क पड़ता है। दोस्तों, अ, आप ये मान लीजिए कि आपका जो, आपका जो ट्रैफिक है वो डेफिनेटली बूस्ट होने लगेगा, अ, क्योंकि मैंने भी, मुझे भी लगता है कि मुझे ये चीज़ अपनी साइट पे इम्प्लीमेंट करनी चाहिए, अपने ब्लॉग पे इम्प्लीमेंट करनी चाहिए। तो मैंने सोचा कि मैं इस पर क्यों ना एक video बना देता हूँ जिससे आप लोगों को भी अपना ट्रैफिक ग्रो करने में हेल्प हो। तो चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ कि आप ये कैसे कर सकते हैं। सिंपली दोस्तों ये करने के लिए आपको, अ, अपने डैशबोर्ड में आना होगा, आपको एक कोड की ज़रूरत पड़ेगी जो कि मैंने नीचे, अ, कमेंट सेक्शन में, अ, पिन कर दिया है, आप वहाँ से कॉपी कर सकते हैं। ये है वो कोड, इसको हम सिंपली यहाँ पे कंट्रोल ए करके इसको कॉपी कर लेंगे। अ, दोस्तों GeneratePress थीम हो या फिर कोई भी थीम हो, आप किसी भी थीम में ये चीज़ कर सकते हैं। एंड गूगल इस चीज़ को बहुत ही ज़्यादा पसंद करता है। जो भी बड़े-बड़े ब्लॉगर्स हैं वो ये चीज़ अपनी साइट पे पहले से ही इम्प्लीमेंट करके रखते हैं एंड ऑल्सो वो ये चीज़ रिकमेंड भी करते हैं।
तो अब मैं आ जाता हूँ यहाँ पे अपीयरेंस के अंडर में थीम एडिटर में। यहाँ हम इस पर क्लिक करेंगे। जो भी कोड होगा मैं आपको नीचे कमेंट सेक्शन में शो कर दूंगा, आप वहाँ से कॉपी कर सकते हैं। यहाँ पर आपकी जो भी थीम है आप उसको सिलेक्ट कर लीजिए। जैसे कि मैं GeneratePress यूज़ कर रहा हूँ तो मैं GeneratePress सिलेक्ट कर लेता हूँ। एंड नीचे यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे function dot P H P का एक ऑप्शन दिया होगा, तो वो जो कोड है आपको यहाँ पर function dot P H P में पेस्ट करना होगा। तो हम यहाँ पर function dot P H P खोल चुके हैं। सिंपली हम यहाँ पर नीचे आ जाते हैं। जो ये आपका कोड है सबसे लास्ट में आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है एंड उसके बाद आप अपडेटेड फाइल पे क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। यहाँ पर आप इसको क्लिक कर लीजिए। जैसे ही आप अपडेटेड फाइल पे क्लिक करते हैं आपकी जो सेटिंग्स है वो सब अपडेट हो जाती हैं। देन यहाँ पर हम इसको रिफ्रेश करते हैं। तो जैसे ही रिफ्रेश करते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी हमारी Last Updated Date है, जैसे कि मान लीजिए मैं अपना पहला पोस्ट खोल लेता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लास्ट अपडेटेड ऑन जनवरी सेवन दो हज़ार बाईस। इससे पहले यहाँ पर जो भी पब्लिश डेट थी वो शो हो रही थी एंड मेरे कोड पेस्ट करने के बाद यहाँ पर Last Updated Date शो हो रही है। यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं मेरी जो भी पोस्ट जब भी अपडेट हुई है, भले आपने ये कोड पेस्ट करने से पहले वो पोस्ट अपडेट की हो, वो सारी डिटेल अपने आप ही यहाँ पे शो हो जाएगी। आपको वापस से अपडेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी पोस्ट है यहाँ पर सब अपडेट हो चुकी हैं। एंड अब बात कर लेते हैं रिच स्निपेट की। तो यहाँ पर जो भी आपकी, जो भी आपका रिच स्निपेट होगा वो ए, जब भी आपकी साइट इंडेक्स होगी अपने आप ही यहाँ पर शो हो जाएगा कि आपकी जो पोस्ट है वो लास्ट अपडेटेड दिस डेट पर है। एंड जो भी यूज़र होगा अगर आपका अपडेटेड कंटेंट है तो उस पर ज़्यादा क्लिक करेगा, ना कि ऊपर वाली साइट पर। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा आपको वो कैसे करना है। जस्ट आपको एक कोड पेस्ट करना है एंड बस आपका सारा काम वहीं हो जाता है। दोस्तों आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। एंड जो भी आपकी क्वेरी है wordpress से रिलेटेड, जो आपको लगता है कि आ, मुझे ये चीज़ पे वीडियो बनानी चाहिए, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आप जो भी बताएंगे मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। सिंपली आपको जो भी प्रॉब्लम आ रही हो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। अगर आपका टॉपिक इंटरेस्टिंग हुआ, वीडियो बनाने लायक हुआ, तो मैं उस पर वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। फिलहाल के लिए आप वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching.